हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है layers of the heart wall. ठीक है, लेयर्स ऑफ heart वॉल। जो हार्ट है उसकी कितनी लेयर्स होती हैं, ठीक है, तो ये तो हमें सबको ही पता है कि जो हार्ट वॉल है उसकी बेसिकली कितनी लेयर्स होती हैं, तीन लेयर्स होंगी। कितनी लेयर्स होती हैं? तीन लेयर्स होती हैं। फर्स्ट है, फर्स्ट जो इसकी लेयर है वो है एपिकार्डियम। एपिकार्डियम। सेकंड होती है myocardium and third is endocardium. Basically कितनी लेयर्स होती हैं इसकी? तीन लेयर्स होती हैं, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड एंडोकार्डियम। ठीक है, सबसे पहले अगर हम एपिकार्डियम की बात करें, एपी मीन्स क्या होता है हमेशा? एपी मीन्स आउटर। ठीक है, एपी मीन्स आउटर। तो हमेशा अगर हम लेयर्स की या वॉल्स की बात करें तो हम हमेशा आउटर टू इनर मूव करते हैं। ठीक है, तो एपिकार्डियम कैसी है? आउटर लेयर है। और एंडोकार्डियम कैसी लेयर है? इनर लेयर है। तो मायोकार्डियम कैसी लेयर हुई? मिडल लेयर हुई। ठीक है, अब आउटर लेयर हमने जैसे प्रीवियसली भी पढ़ा था, ठीक है, कि कवरिंग की बात जब हम कर रही थी तो हमने क्या बोला था कि आउटर कवरिंग या आउटर लेयर हमेशा कैसी होती है? रफ होती है या टफ होती है। ठीक है, कैसी होगी इसकी? ये होती है सबकी सबसे टफेस्ट लेयर होती है। ठीक है, या इसको हम बोल सकते हैं रफेस्ट होती है, सबसे रफ यही होगी। ठीक है, और एंडोकार्डियम मतलब इनर है, ये अंदर की तरफ है, तो अंदर की तरफ हमेशा कैसी होगी? ये सबसे स्मूथ होगी या मोस्ट स्मूथ बोल सकते हैं इसको, मोस्ट स्मूथ लेयर। ठीक है, तो एक डिफरेंस तो ये हो गया कि एपिकार्डियम कैसी होती है? टफेस्ट होती है, रफेस्ट होती है, जबकि एंडोकार्डियम कैसी होती है? मोस्ट स्मूथ लेयर होती है।
अब अगर हम बात करें थिकनेस की कि कौन सी ज्यादा थिक होती है, तो जो मायोकार्डियम होती है वो क्या होती है, थिकेस्ट लेयर होती है, थिकेस्ट, ठीक है, सबसे थिक होती है। कितना ये हार्ट वॉल का 95% जो होती है वो मायोकार्डियम होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो पंपिंग एक्शन होता है, जो मेजर मसल्स सॉरी मेजर जो लेयर प्रेजेंट होती है वो कौन सी होती है, मायोकार्डियम होती है, ठीक है। और सबसे थिन, अगर हम थिक, हम यहाँ थिकनेस की बात करें तो सबसे थिक कौन सी हो गई, मायोकार्डियम, क्योंकि सबसे ज्यादा वर्क यही लेयर करती है। और जो एंडोकार्डियम होती है वो सबसे थिन होती है, ठीक है। ये कैसी है, थिनेस्ट लेयर है। अगर हम प्रोटेक्शन की बात करें या हम एक्शन की बात करें कि कौन सी लेयर क्या वर्क करती है, तो आउटर में हमेशा हमने क्या पढ़ा है, आउटर कैसी होती है, टफ होती है। तो अगर ये टफ है तो ये क्या प्रोवाइड करेगी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और ये इनर है, ये सॉफ्ट है, तो ये क्या करेगी, सिर्फ लाइन बनाएगी, स्मूथ लाइनिंग बनाएगी, स्मूथ लाइनिंग बनाएगी, ठीक है। तो मायोकार्डियम क्या करेगा, आउटर ने तो प्रोटेक्शन कर दिया, इनर ने क्या कर दिया, लाइनिंग बना दी। तो मायोकार्डियम क्या करेगा, ये प्रोवाइड करता है पंपिंग एक्शन। पंपिंग जो होता है ब्लड का, वो कौन सी लेयर करवाती है, मायोकार्डियम से होता है, ठीक है। अब जो ये एपिकार्डियम है, ये कैसी है, आउटर है, तो ये क्या करती है, हार्ट का ओवर स्ट्रेच नहीं हो जाए या ओवर वो डायलेट नहीं हो जाए, उसको प्रिवेंट करेगी, ठीक है। किसको प्रिवेंट करेगी, ओवर स्ट्रेचिंग को प्रिवेंट करेगी। और एंडोकार्डियम क्या करेगा, एंडोकार्डियम क्या करता है कि चैम्बर्स जो हैं, किसके, हार्ट के जो चैम्बर्स हैं वो, और कार्डियक सेल्स जो होती हैं, ठीक है, कार्डियक मसल्स हैं, कार्डियक सेल्स हैं, उनके बीच में ब्लड के कनेक्शन को प्रिवेंट करेगी कि दोनों का जो ब्लड है वो मिक्स नहीं हो जाए, ठीक है। तो वो क्या करवाता है, it prevents, it prevents connection between blood in chambers and cardiac cells, ठीक है। ये बेसिक थोड़ी सी छोटी सी चीज है कि लेयर्स क्या होती है, बस एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। अब जो हमारा मेजर topic है आज का, वो topic क्या है, chambers of the heart, ठीक है। हम हार्ट के चैम्बर्स के बारे में स्टडी करेंगे।
chambers of the heart. अब चैम्बर्स के लिए एक बेसिकली छोटा सा एक डायग्राम देखते हैं हम। ये हार्ट का एक रफ डायग्राम है, ठीक है। अगर हम चैम्बर्स की बात करें तो हार्ट के कितने चैम्बर्स होते हैं? फोर चैम्बर्स होते हैं। Right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. जो अपर पार्ट होते हैं उसको हमेशा क्या बोला जाता है? एट्रियम्स। और जो लोअर पार्ट होता है उसको हमेशा क्या बोला जाता है? वेंट्रिकल्स, ठीक है। तो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, इन दोनों के बीच में क्या होते हैं? वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं। ये जो होते हैं राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व्स प्रेजेंट है उसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व, उसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो है उसको हम बोलेंगे बाइकस्पिड। अब जैसे नाम से ही हमें क्लियरली पता चल रहा है, ट्राइकस्पिड मीन्स तीन कप्स प्रेजेंट होंगे और बाइकस्पिड मीन्स दो कप्स प्रेजेंट होंगे। अब ये क्या है, ये वॉल्व्स क्या होते हैं वो हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। अगर हम हार्ट के ओरिजिन की बात करें कि हार्ट का ओरिजिन कैसा होता है या कौन सी लेयर जो होती है उससे हार्ट का डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, ठीक है, तो हार्ट जो है उसका जो डेवलपमेंट है वो कैसा होता है? मीजोडर्मल है। मतलब जो मीजोडर्म लेयर होती है उससे डेवलप होता है, ठीक है। ये छोटा सा क्वेश्चन है, कभी-कभी आ जाता है किसी एग्जाम्स में, ठीक है, कि हार्ट का डेवलपमेंट कैसा होता है? मीजोडर्मल होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि डेवलपमेंट स्टार्ट कब होता है, कि फर्टिलाइजेशन के कौन से टाइम पे हार्ट का डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, तो फर्टिलाइजेशन के एटीन्थ डे पर, ठीक है, on the Eighteenth day of fertilization. जो फर्टिलाइजेशन हो रहा है या जो फर्टिलाइजेशन हुआ है उसके एटीन्थ डे पे हार्ट का क्या होगा, डेवलपमेंट स्टार्ट होगा। कैसे स्टार्ट होगा? एक कार्डियोजेनिक एरिया डेवलप होगा। ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा हार्ट डेवलप हो जाएगा, नहीं। सबसे पहले क्या होगा, एक कार्डियोजेनिक एरिया डेवलप होगा। कार्डियोजेनिक एरिया डेवलप होगा कब? On the eighteenth day of fertilization. ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फर्टिलाइजेशन के एटीन्थ डे पे हार्ट, हार्ट का क्या होता है, जनरेशन स्टार्ट होता है, ठीक है, और आगे जाके ये मैच्योर हार्ट के अंदर चेंज हो जाता है। अब देखो, अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करें इसी से रिगार्डिंग, ठीक है, फर्टिलाइजेशन या हार्ट के डेवलपमेंट से स्टार्ट करें, तो हमने क्या देखा कि हार्ट का डेवलपमेंट स्टार्ट कब होता है, एटीन्थ डे पे स्टार्ट होता है, ठीक है। अगर हम हार्ट बीट की बात करें, हार्ट बीट की, तो हार्ट बीट स्टार्ट होती है twenty first day of fertilization, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के ट्वेंटी फर्स्ट डे पर हार्ट बीट होना स्टार्ट होता है। सर्कुलेशन जो होता है, हार्ट का जो सर्कुलेशन होना जो स्टार्ट होता है, अगर हम सर्कुलेशन की बात कर रहे हैं तो सर्कुलेशन स्टार्ट होता है ट्वेंटी फिफ्थ डे पे, ट्वेंटी फिफ्थ डे पे। और चैम्बर्स बन, कब बनना स्टार्ट होते हैं? चैम्बर्स बनते हैं फिफ्थ वीक, ठीक है। तो क्या चीज है कि मीजो, एक तो क्या होगा, हार्ट मीजोडर्मल डेवलपमेंट होता है इसका, कब बनना स्टार्ट होता है? फर्टिलाइजेशन के एटीन्थ डे पे, ठीक है। फर्स्ट हार्ट बीट कब स्टार्ट होती है? फर्टिलाइजेशन के ट्वेंटी फर्स्ट डे पे। सर्कुलेशन स्टार्ट होगा ट्वेंटी फिफ्थ डे पे और चैम्बर्स कब बनना स्टार्ट होते हैं? फिफ्थ वीक पे। ये जो टॉपिक्स हैं या ये जो चार पॉइंट्स हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस पे मोस्टली क्वेश्चंस आते हैं, बहुत बार होता है कि पूछ लेते हैं कि heart beat, first heart beat start कब होती है, सर्कुलेशन कब होता है, या चैम्बर्स। सिर्फ हम आ, आ, मेडिकल सर्जिकल की बात नहीं करेंगे, ये पीडियाट्रिक के अंदर भी बहुत बार पूछ लेते हैं या फिर इसको ऑब्स गाइनी के अंदर भी बहुत बार एग्जाम के अंदर आ जाता है, वन लाइनर क्वेश्चंस आ जाते हैं इससे, ठीक है। तो अब हम चैम्बर्स की डिटेल स्टडी करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हम चैम्बर पढ़ रहे हैं वो चैम्बर है राइट एट्रियम, ठीक है। कौन सा चैम्बर है? Right atrium.
ठीक है, राइट एट्रियम कौन सा है? ये वाला। ठीक है, हम इसकी स्टडी करें, इस राइट एट्रियम की स्टार्ट कर रहे हैं। हम बेसिक बेसिक थोड़ी थोड़ी चीजें पढ़ेंगे। ठीक है, अब राइट एट्रियम जो होता है उसकी अगर हम थिकनेस की बात करें, ठीक है, या उसके हम मेजरमेंट की बात करें तो ये कितना होता है? टू टू थ्री मिलीमीटर। कितना होगा? टू टू थ्री मिलीमीटर। ठीक है, जितने भी चैम्बर्स हैं उनमें सबसे थिन जो होगा, ठीक है, थिनेस्ट ऑफ ऑल, जितने भी चैम्बर्स हैं उसमें सबसे थिन कौन सा होगा? राइट एट्रियम होगा। अब ये राइट एट्रियम जो होता है वो क्या करता है, वर्क क्या है राइट एट्रियम का? जो राइट एट्रियम होता है वो क्या करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है। ठीक है, किसके थ्रू करेगा? यहाँ पर होगी सुपीरियर वेना केवा, यहाँ पे होगी इंफीरियर वेना केवा, और एक होता है कोरोनरी साइनस। ठीक है, तो इन तीनों के थ्रू राइट एट्रियम क्या करता है, बॉडी का जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो रिसीव करता है। ठीक है, receives deoxygenated blood from superior vena cava, inferior vena cava and coronary sinus. ठीक है, अगर हम प्रेशर की बात करें कि राइट एट्रियम के अंदर नॉर्मली कितना प्रेशर होता है, ठीक है, अगर हम नॉर्मल प्रेशर की बात करें तो इसके अंदर होता है one two eight M M of H G. ठीक है, ये बेसिक चीज है कि राइट एट्रियम इतना होगा, क्या उसका मेन फंक्शन होगा या उसका कितना प्रेशर होगा। ठीक है, सेकंड हम बात करते हैं राइट वेंट्रिकल की। राइट वेंट्रिकल, ठीक है, अब राइट एट्रियम के बाद में कौन सा आता है? राइट वेंट्रिकल। इसके भी हम थिकनेस की बात करें तो इसकी थिकनेस है फोर टू फाइव एम एम। ठीक है, अब ये क्या करेगा, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पे आया, राइट एट्रियम, तो वो राइट एट्रियम से किसके अंदर आएगा, राइट वेंट्रिकल के अंदर आएगा। उसको क्या करता है, ये वापस आगे पहुंचाता है। ठीक है, कैसे पहुंचाता है, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। क्या हुआ, अब राइट एट्रियम से जो भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो किसमें आया, राइट वेंट्रिकल। तो राइट वेंट्रिकल से क्या निकलती है यहाँ पीछे की तरफ से, पल्मोनरी आर्टरी। क्या है? Pulmonary artery. इस पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कहाँ जाएगा? लंग्स के अंदर जाएगा। ठीक है, तो ये क्या करता है? It pumps deoxygenated blood to the lungs with pulmonary artery. अब क्या होता है, ये जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल है वो आपस में किसके थ्रू अटैच्ड होते हैं या फिर उनके बीच में क्या प्रेजेंट होता है? Between right atrium and right ventricle there is a valve, एक वॉल्व लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? ट्राइकस्पिड वॉल्व। ठीक है, हमने देखा था ना कि राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व प्रेजेंट है, इसी के थ्रू ब्लड राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आएगा, तो इसको हमने क्या बोला? ट्राइकस्पिड वाल्व। तो ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व होता है वो किसके थ्रू बना होता है? वो कॉम्बिनेशन होता है थ्री पेपिलरी मसल्स। उसके किसका कॉम्बिनेशन होता है? तीन पेपिलरी मसल्स, जो किससे अराइज होती है? राइट वेंट्रिकल से। ठीक है, और वो किससे अटैच्ड होता है? एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। ठीक है, विथ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, जिसको हम क्या बोलता है, क्या बोलते हैं? कॉर्डे टेंडिने, कॉर्डे टेंडिने। ठीक है, ये है राइट वेंट्रिकल। अब नेक्स्ट हम देखते हैं left atrium. Left atrium, left atrium की थिकनेस की अगर हम बात करें तो इसकी थिकनेस भी होगी टू टू थ्री मिलीमीटर। एक बात है कि जो एट्रियम है, दोनों एट्रियम, उनकी थिकनेस क्या है? सेम होगी। ठीक है, अब ये लेफ्ट एट्रियम क्या करता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है। कहाँ से? लंग्स से। जो, अ, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गया था राइट वेंट्रिकल से लंग्स में गया था, उस लंग्स से वापस ब्लड कहाँ आएगा? लेफ्ट एट्रियम के अंदर आएगा। तो ये लेफ्ट एट्रियम क्या करता है? It receives oxygenated blood from lungs with pulmonary vein. ठीक है, पल्मोनरी वेन के थ्रू क्या करता है ये? ऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करता है। ठीक है, और लास्ट आता है लेफ्ट वेंट्रिकल।
लेफ्ट वेंट्रिकल। अब जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उसको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। अब अगर हम बात करें तो जो मेन फंक्शन जो होता है इन सारे चैम्बर्स के अंदर, वो मेन फंक्शन किसका होता है? लेफ्ट वेंट्रिकल का। ये क्या होता है, सबसे ज्यादा थिकनेस जो होगी, मोस्ट थिकेस्ट, सबसे ज्यादा थिकनेस किसकी होगी? लेफ्ट वेंट्रिकल की होगी। ये क्या होता है, लार्जेस्ट होता है। जितने भी वें-, अ, हमने चैम्बर्स पढ़े उसमें सबसे लार्ज कौन सा है? Left ventricle. ये क्या करेगा कि जो इसने ब्लड रिसीव करा है, कैसा? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लेफ्ट एट्रियम से किसके अंदर आएगा? लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आएगा। उसको कहाँ ट्रांसपोर्ट करेगा? बॉडी टिश्यूज तक उसको क्या करेगा ये? ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट करेगा। और किसके थ्रू करेगा? एओटा के थ्रू, ठीक है। जो फर्स्ट आर्टरी लेफ्ट वेंट्रिकल से अराइज होती है वो कौन सी आर्टरी होती है? एओटा, ठीक है। तो उस एओटा के थ्रू क्या करेगा? ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पूरे बॉडी टिश्यूज के अंदर ट्रांसपोर्ट करेगा, ठीक है। क्या करेगा ये? Pumps oxygenated blood to the body tissues with aorta, aorta के थ्रू। अगर हम थिकनेस की बात करें, हमने क्या बोला था कि सबसे ज्यादा थिकेस्ट है, तो इसकी थिकनेस कितनी होती है? 10 से 15 मिलीमीटर, ठीक है। अब क्या है, जैसे कि हमने ये ट्राइकस्पिड वॉल्व देखा था ना कि राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व है, उसी तरह से लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्व होता है वो कौन सा होता है? Between left atrium and left ventricle क्या होता है? बाइकस्पिड होता है, बाइकस्पिड वॉल्व। तो वो कौन सा वॉल्व होता है? बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक है। और बाय है मीन्स दो पेपिलरी मसल्स होंगी, ठीक है। ट्राइकस्पिड के अंदर तीन पेपिलरी मसल्स है, तो इसके अंदर क्या होंगी? दो, टू पेपिलरी मसल्स, ठीक है, प्लस कोर्डी टेंडिनाई, ठीक है। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर हो गया, या बेसिक हमने जो डिटेल में हमने पढ़ा कि हमारे च-, अ, हार्ट के कितने चैम्बर्स होते हैं। एक छोटे-छोटे टॉपिक्स देखे हमने कि हार्ट बीट कब स्टार्ट होती है, सर्कुलेशन कब स्टार्ट होता है, ठीक है। ये एक छोटा सा पोर्शन है। अब बाकी जो होगा इसके आगे का हम नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। Thank you.